हेलो फ्रेंज मैं शिवानी आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके अपने ही चैनल सरस्टेडी पॉइंट पर फ्रेंज आज की वीडियो बहुत ही इंपोर्टिंट है एल्सियम से शेश पर आदारित प्रेश्णों को हमने यहां बहुती आसान तरीके से सॉल्ब किया है तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो पहला प्रेश्ण है वह छोटी से छोटी संख्या कौन सी है जिसे 8, 10, 12 से विभक्त करने पर प्रती एक दशा में 7 बचे इस प्रकार की कोशन में आपको सबसे पहले दी गई सक्ख्याओं का एल्शम निकालना है एल्शम निकालने की बहुती आसान ट्रिक मैंने आपको पहले भी बताई है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी आप वहाँ जाके चेक कर सकते हैं तो इन दी गई संख्याओं को सबसे पहले हम 2 से काटेंगे 2, 4, 8, 2, 5, 10 और 2, 6, 12 2 का 2 हमने यहाँ पर उतार दिया 2 से भाग करेंगे 2, 4, 5 क्योंकि 2 से पूरा पूरा नहीं कट रहा है इसलिए इसको इसी तरीके से उतार देंगे और 2, 3, 6 अब इस पेर में कोई भी ऐसी संख्या नहीं है जिसको कोई कॉमन संख्या काट रही हो तो अब हम इनका मल्टिप्लाई कर देंगे 2 और 2, 4 हो गया यहाँ 4 हमने उतार लिया अब इनको मल्टिप्लाई करेंगे 5 दूनी 10, 4 तिया 12 इस तरह से हमें इसको इजी बना के इसका मल्टिप्लिकेशन कर लिया है तो 4 तिया 12, 5 दूनी 10, 120 हो गया है तो 120 इंदी गई संख्याओं का एल्शियम हो गया यह कह रहे है कि प्रतिक 12, 7 बचना चाहिए तो क्या करेंगे एल्शियम में 7 को जोर देंगे कितना हो गया 127 हो गया यही आंसर हो गया है तो मैं उमीद करती हूँ फ्रेंड्स आपको यह प्रेशन अच्छे से समझ में आया होगा अगर नहीं भी आया है तो कोई बात नहीं चलिए हम इस कोश्चन को दूसरी तरीके से देख लेते हैं इस चीज को हम इस तरीके से समझ लेते हैं फ्रेंड्स मान लीजे वह छोटी से सोटी संख्या है 15 ठीके तो 15 को यदी 8 से भाग किया जाए तो कितना शेश बच रहा है 8 ही कम 8 पंदरा में से 8 गया 7 यानि कि 7 शेश बच रहा है तो जिस संख्या से भाग दिया गया है और जो शेशवल है उन दोनों को जोड़ना है यानि कि जो 7 बच रहा है इसको जोड़ना है तो 15 वे छोटी से छोटी संख्या नहीं है क्योंकि अगर हम इसको 10 से भाग करेंगे तो 5 6 बचला है और अगर 12 से भाग करेंगे 3 6 बचेगा तो friends हमने इसके लिए क्या करा 8, 10 और 12 का एलशम निकाल लिया एलशम आया है 120 ठीक है friends और इसमें 7 जोट दिया क्योंकि 7 शेशवल है तो ये हो गया 127 अगर आप 127 को 8 से भाग करके देखते हैं तो शेशवल 7 बचेगा इसी तरीके से 10 और 12 से भी भाग करेंगे तो 7 ही शेशवल बचेगा तो 127 इसका final answer हो गया तो मैं उमीद करती हूँ friends आपको ये प्रेशन अच्छे से समझ में आ गया होगा चलिए एक क्वेशन और देख लेते हैं जिससे हमें ये बात अच्छे से रिक्के से फ्लियर हो जाए नेक्स्ट क्वेशन है वहे छोटी से छोटी संख्या ग्याद करिए जिसे 9, 27, 45, 63 से भाग करने पर प्रतीक तश्या में एक शेश पचे तो सबसे पहले हमें दी गई संख्याओं का एल्शम निकालना है एल्शम निकालने के लिए आपने संख्याओं को इस तरीके से रख लिया अब इन संख्याओं में देखे कौन से ऐसी संख्या है जो कि इन संख्याओं को पूरा-पूरा काड़ सके तो चलिए 3 से स्टार्ट कर लेते हैं तो 3, 39, 27, 3, 1, 3, 35, 15, 3, 26, 3, 1, 3, 3 अब यह जो 3 आया है आप इसको as it is उतार लेंगे गुड़ा का साइन लगाएंगे आप कोई एक ऐसी संख्या चूस करिए जो भाग कर रही हो इन संख्याओं को तो 3 से भाग कर के देख लेते हैं 3, 1, 3, 3, 9, 3, 5, 15, 3, 21 अब यह जो 3 गुड़ा 3 है इसको हम यहाँ पर उतार लेंगे 9 कर लेंगे आप यहाँ पर कोई भी एक ऐसी संख्या नहीं है जो कि इन दी गई संख्याओं को काट रही हो पूरा-पूरा तो अब यहाँ पर हम मल्टिप्लिकेशन कर लेंगे 9 गुड़ा 3, गुड़ा 5, गुड़ा 7 तो 5 दिया 15, 15 नम्मा 135, गुड़ा 7 करेंगे तो कितना आएका 5, 7, 35 का 5 हासिल लगा 3, 7, 21 और 3, 24 का 4 हासिल लगा 2, 7, 7 और 2, 9 यानि कि 945 इंदी गई संख्याओं का एलशयम हो गया क्योंकि भाग करने पर एक शेश बच रहा है तो 945 में एक जोड़ देंगे तो कितना हो गया 946 तो 946 ही वह संख्या है जो इंदी गई संख्याओं से विभाजित करने पर एक शेश देगी तो मैं उम्मीद करती हूँ फ्रेंच आपको ये प्रेशन भी अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा चले नेक्स्ट कोईशिन की और बढ़ लेते हैं नेक्स्ट कोईशिन है वह छोटी से छोटी संख्या क्या होगी जिसमें से 6 घटाने पर शेश बची संख्या 18, 30, 42, 46 से पूर्टिया विभाजित हो जाए तो फ्रेंच सबसे पहले हमें दी गई संख्याओं का एल्शम निकालना है दो नम अठारा, दो इकम दो, दो पंजे दस, दो दुनी चार, दो इकम दो और यहां बचा है 33 अब दो का दो उतार लेंगे गुड़ा का साइन लगा लेंगे अब कोई कैसी संख्या चोज करिए जो इन दी गई संख्याओं को विभाजित करें 3 से विभाजित करके देख लेते हैं, 3 तिया 9, 3 पंजे 15, 3 सत्ते 21, 3 इकम 3, 3 इकम 3, 3 दो निक 6 हमने इसको इसी तरीके से उतार लिया, अब यहां पर कोई भी एक ऐसी संख्या नहीं है जो इन दी गई संख्याओं को पूरा-पूरा काट ले, तो अब मल्टिप्लाइ कर ल देखेंगे, 7 तिया 21, गुड़ा 11, हमें मल्टिप्लिकेशन को इजी बनाना है, तो ऐसी संख्याओं चूज करिए, जिनको गुड़ा करने पर लास्ट में 0 आ जाए, 3 इकम 3, 3 दो निक 6, 0 का 0 तर्गया 11 से मल्टिप्लाइ करेंगे, 11 तिया 33 का 3, हासिल लगा 3, 11 छंग 6 औ और 3, 69, 99 हो गया है, तो यही इन दीगरी संख्याओं का एलश्यम होगा, यह कह रहे हैं, वह छोटी से छोटी संख्या ग्यात करें, जिसमें उसे 6 घटाने पर, तो और क्या करेंगे, इसमें 6 जोड देंगे, तो कितना हो गया, 6, 9, 3, 6, यही फाइनल आंसर हो गया, बहुत से फिरिन सोच रही होंगे, क्योंकि यहाँ पर गटाना लिखा हुआ है, इसलिए हमें यहाँ पर माइनस करना है, नहीं, हमें वह संख्या निकाननी है, जो समें से 6 घटाने पर, अगर हम 6,936 में से 6 घटाएंगे, तो कितना आएगा, 6,930 जो कि इन संख्याओं से पूरा- अगर क्लियर हुई है, तो प्लीज एक लाइक जरूर कर दे, अगर यहाँ पर गटाना दे रखा है, तो हमें एलश्यम बे चोड़ना है, और अगर यहाँ पर जोड लिखा होता, 6 जोडने पर, तो हम क्या करते हैं, एलश्यम में 6 घटा देते, चलिए एक जोडने वाला 10, 12 से पूर्तिया विभाजित हो, तो सबसे पहले फ्रेंड्स हमें दी गई संख्याओं का एलश्यम निकालना है, अब देखिए इन संख्याओं को कौन सी संख्या विभाजित कर रही है, हम 2 से काट के देख लेते हैं, 2, 3, 6, 2, 4, 8, 9 का 9 तार लेंगे, क्योंकि 9, 2 से पू यहाँ पर कौन सी संख्या से भाग जा रहा है, 3 से भाग कर लेते हैं, 3, 1, 3, 4, 4, 4, 3, 9, 5, 5, 5, 3, 6, यहाँ पर ये जो 3, 6 हैं इसको हम यहाँ पर इस तरह इके से रखके गुड़ा का साइन लगा लेंगे, अब 2 से भाग करेंगे, 1, 1, 2, 2, 4, 3, 5, 5, 5, उतार लेंगे, 2 एकन दो तो अब यहाँ पर कोई भी संख्या ऐसी नहीं है जो कि इन संख्याओं को पूरा पूरा काट रही है तो छे दुनी 12 किया और इन संख्याओं का मल्टिप्लिकेशन कर लेंगे multiplication को easy बनाने के लिए हमें 5 दुनी 10 कर लिया और 12 तिया 36 कर लिया है यानि कि 360 इन दी गई संख्याओं का calcium हो गया है क्योंकि 3 जोडने पर बात कर रहे हैं तो जोडने के लिए हमें क्या करना है 3 घटाना है 357 बच किया है यही answer हो गया तो मैं उमीद करती हूँ यह बात आपको अच्छी तरीके से clear हो गई होगी 357 ही वहर संख्या है जिसमें से 3 जोडने पर यह जो LCHM आया है यह वहर छोटी से छोटी संख्या नहीं है यह LCHM है वहर छोटी से छोटी संख्या क्या होगी 357 होगी आप चेक करके भी देख सकते हैं मैं उमीद करती हूँ आपको आज का वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा तो प्लीज एक लाइक जरूर करें अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले साथ में लगे हुए बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि नई वीडियो आपके पास पहुंसती रहें फ्रेंज मैं शिवानी मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक केर एंड पाई